चोड़ी चोड़ी कहानियां सिखाती बड़ी बड़ी बाते आज की कहानी सक्सेना जी की है साथवी कक्षा के सिक्षक बहुत साधारन से सिक्षक विद्यार्थियों में बहुत ज़्यादा मान सम्मान नहीं बस काम चल रहा था एक बार सक्सेना जी आ गए क्लास में पांच मिड पहले क्लास में उन्होंने अपना बैग रखा और पांच मिड बाकी थी तो चले गए केंटीन चाईपी ने चाई पी और टीचर के साथ थोड़ी बातचीत की और जब क्लास में वापस पहुँचे तो हो गए 10 मिनिट लेट और उन्होंने देखा कि सारे विद्यार्थी क्लास छोड़के जा चुके है दूसरे दिन सक्सेनाची क्लास में गए और विद्यार्थियों को बहुत डाड़ा फटकारा जाटने फटकारने के बाद उन्होंने कहा कि देखो मेरा बैग क्लास रूम में है इसका मतलब है मैं मौजूद हूँ और फिर पढ़ाया और चले गए तीसरे दिन जब सक्सेनाची क्लास रूम में पहुँचे तो देखा कि सारे विद्यार्थी क्लास रूम से नदारट लेकिन सारे विद्यार्थियों की बैग डेस्क पर रखी है और उन्होंने जब बोड पर नजर घुमाई तो बोड पर लिखा था सर हमारे बैग क्लास रूम में है इसका अर्थ है हम मौजूद है कहानी सिखाती है बहुत बड़ी सीख हम सीनियर है सिख्षक हो मैनेजर हो सुपरवाइजर हो समाज में प्रतिस्टित लोग हो लोग हमें फॉलो करते है इसलिए हमें चाहिए कि हम वो काम कभी नहीं करे जो हम चाहते है कि हमारे जूनियर भी नहीं करे रोल मौडल बने सही रोल मौडल बने सही सोच के रोल मौडल बने और सही व्यवार सही काम के भी रोल मौडल बने अगली कहानी में हम फिर मिलते हैं ठैंक यू धनिवार Namaste